बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी crochet से प्रेयर कैप और ये मैंने दो डिफरेंट साइजेस में बनाई है, ठीक है। एक का जो साइज़ है वो सिक्स इंचेस है और इसकी जो विड्थ है वो तकरीबन टेन इंचेस है। इसका जो थ्रेड यूज़ हुआ है वो चालीस ग्राम है। साथ में जो मैंने इससे बड़ा साइज़ बनाया है वो सिक्स पॉइंट फाइव है और इसकी जो विड्थ है वो सेम है, ठीक है। सिर्फ इसकी जो हाइट है वो मैंने हाफ इंच ज़्यादा रखी है और इसमें पचास ग्राम जो है वो कॉटन थ्रेड यूज़ हुआ है। तो इसके लिए मैंने ये वाला कॉटन थ्रेड यूज़ किया है और ये बहुत लाइट वेटेड है और ये फोर प्लाई कॉटन थ्रेड है, ठीक है, इस तरह से। और हुक जो मैंने यूज़ किया है वो रोज़ कंपनी का आ, दो नंबर, ठीक है, सेकंड नंबर जो इसकी साइड है वो यूज़ की है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे मैंने अट्ठारह डबल crochet बनाए हैं मैजिक रिंग में, ठीक है। अट्ठारह मैजिक रिंग में मैंने डीसी बनाए हैं। यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे, चेन वन करके राउंड टू बनाएंगे। राउंड टू में हमें हर एक स्टिच में दो दो एस सी करने हैं, वन टू वन टू, फिर नेक्स्ट में वन टू वन। इस तरह से मैं राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। राउंड टू कंप्लीट करने के बाद आपके पास होंगे thirty six stitches. Slip stitch करेंगे और हम यहाँ पे करेंगे chain three, one two three. Round three हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे जहाँ पे हमने चेन बनाई है पहले स्टिच में करेंगे दो डीसी, वन टू, स्किप करेंगे टू स्टिचेस और थर्ड वाले स्टिच में हम करेंगे three DC, one two three. फिर से स्किप करेंगे दो स्टिचेस और थर्ड वाले में करेंगे हम तीन DC, one two and three. इस तरह से आप अपना ये थर्ड राउंड कंप्लीट करेंगे यहाँ तक। ये मैंने राउंड अपना थ्री कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे मैंने जो थर्ड चेन है उसमें मैं स्लिप स्टिच करूँगी और अब इंक्रीजिंग वाला राउंड करेंगे। चेन वन की पहले स्टिच में दो एस सी, नेक्स्ट स्टिच में वन एस सी, नेक्स्ट में टू एस सी, नेक्स्ट में वन एस सी। इस तरह से पहले स्टिच में दो एस सी, दूसरे में एक, फिर तीसरे में दो, चौथे में एक। इसी तरह से आपने ये इंक्रीजिंग वाला राउंड यहाँ तक कंप्लीट करना है और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से राउंड फोर कंप्लीट करना है, स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन करना है और यहाँ पे करेंगे हम तीन chain, one two three. Same हम रिपीट करेंगे अपना थर्ड राउंड। पहले तीन चेन बनाई, उसी फर्स्ट स्टिच में हमने दो डीसी बनाने हैं, फिर दो डीसी स्किप करने हैं और दो स्टिचेस, और नेक्स्ट स्टिच में तीन डीसी करने हैं। स्किप टू स्टिचेस, थर्ड वाले में तीन डीसी करेंगे। अब इसी तरह से आपको रिपीट करते जाना है जहाँ पे आपका एससी वाला राउंड आएगा। अब इसके बाद जो एससी वाला राउंड आएगा उसमें आपने पहले दो स्टिचेस में एक एक सिंगल crochet करना है और थर्ड वाले में दो स्टिचेस करने हैं, फिर अगले दो स्टिचेस में एक एक एससी करना है, फिर उससे उसके आगे वाले स्टिच में दो एससी करने हैं, फिर आपने ये वाला राउंड रिपीट करना है। इसी तरह से जब भी जब आपके पास एससी वाला राउंड आएगा आपने उसमें इंक्रीजिंग करनी, जिस तरह से हम सर्कल बनाते हैं। ये मैंने इस तरह से रेडी किया है, ये देखें। और टोटल इसमें मैंने बनाए हैं फोर्टीन, चौदह राउंड बनाए हैं मैंने, ठीक है। इंक्रीजिंग मैंने एससी में की है और यहाँ पे मैंने एक स्टिच में तीन डीसी फिर दो स्टिचेस को स्किप किया है। इस तरह से आपको जितनी इसका जितना इसका सर्कल चाहिए उतना आपने रखना है। मैंने ये सिक्स पॉइंट फाइव रखा है, लेकिन अभी जो मैं बनाऊंगी उसको मैं रखूँगी सेवन इंच। तो जितना आपको सर्कल चाहिए उतने आपने राउंड्स बना के उसको रेडी करना है। ये मैंने अपना सर्कल रेडी कर दिया है और इसका साइज़ आ रहा है पूरे सेवन इंचेस, ठीक है। ये सेवन इंचेस तक आएगा। और इंक्रीजिंग मैंने ऐसे की है जैसे हम सर्कल बनाते हैं सिंपल एससी वाला या डीसी वाला, उस तरह से इंक्रीजिंग की है।
आ, मैं थोड़ा सा गाइड कर देती हूँ। यहाँ पे डीसी वाला राउंड था पहला, सेकंड राउंड में मैंने इंक्रीजिंग किया तो यहाँ पे मैंने डबल किए। उसके बाद हमने एक स्टिच में तीन डीसी किए, दो स्टिचेस को स्किप किया, फिर थर्ड वाले में तीन डीसी किए। ठीक है, इस तरह से आपने अपना थर्ड राउंड कंप्लीट करना है। जब आप फोर्थ राउंड में एससी वाला राउंड करोगे, इसमें सिर्फ इंक्रीजिंग एससी वाले राउंड में होगी, बाकी जो हमारा ये थर्ड राउंड हमने जैसे बनाया था बिल्कुल वैसा ही बनेगा। एक में तीन डीसी, दो स्किप करने, फिर नेक्स्ट वाले में तीन डीसी। तो जैसे जैसे आप इंक्रीजिंग वाला राउंड बनाओगे, जैसे इसमें दो थे, अब इसमें एक में हमने करने हैं दो एससी और फिर एक में एक, फिर नेक्स्ट में दो एससी, फिर नेक्स्ट में एक। उसके बाद जो हमारा डीसी वाला राउंड आएगा उसको कंप्लीट करेंगे। फिर जो ये वाला राउंड आएगा एससी वाला, उसमें आपने एक में दो एससी करने हैं, फिर अगले दो स्टिचेस में एक एक एससी करना है। इस तरह से आगे वाले राउंड में एक स्टिच में दो एससी करने हैं, उसके बाद अगले तीन स्टिचेस में एक एक एससी करना है, फिर दो एससी करने हैं। इस तरह से फिर फोर फाइव सिक्स, यहाँ सिक्स तक आएगा। इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आपको इतना ही सर्कल चाहिए। आप छोटा बना रहे हो इसके राउंड्स कम कर दो, पर ये स्टैंडर्ड साइज़ है, मैं इसीलिए इसमें मैंने जो है वो इतने राउंड्स बनाए हैं। तो टोटल हमारे जो राउंड बनते हैं पंद्रह राउंड बनते हैं टोटल। ठीक है, अब हम इसमें कोई भी इंक्रीजिंग नहीं करेंगे। अब हमें करने हैं S C chain one single crochet, एक एक स्टिच में एक एक सिंगल crochet करेंगे इस तरह से, और ये वाला राउंड हम यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे मैंने एससी वाला राउंड कंप्लीट कर लिया है अपना। अब हम इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन करेंगे इस तरह से। अब आपने क्या करना है, चेन टू की, अब हम इसको बैक लूप पे डीसी करेंगे। ठीक है, इस तरह से ऑल अराउंड में हम बैक लूप पे एससी करेंगे। मैं ये वाला राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। बैक लूप पे मैंने डीसी कर दिया है। अब इसको हम ज्वाइन करेंगे।
चेन टू, अब हम नॉर्मल डीसी करेंगे दोनों लूप के साथ जिस तरह से हम करते हैं। ठीक है, अब आपने इस तरह से अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये राउंड मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है, यानी कि दो हमारे डीसी के राउंड कंप्लीट हो गए। इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन करेंगे। अब हम इसका नीचे वाला बॉर्डर बनाएंगे, ये वाला। ठीक है, मल्टीपल ऑफ नाइन के हिसाब से आपने अपनी स्टिचेस काउंट करने हैं। अगर आपके पास कम है तो फिर आप multiple of eight, multiple of seven इस तरह से काउंट करेंगे और ये वाला बॉर्डर रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन टू थ्री फोर चार चेन बनाई, पहली को स्किप किया, सेकंड वाले में डीसी। अब अगले सेवन स्टिचेस में हमने डीसी करने हैं। टोटल हमें एट डीसी चाहिए इस चेन के बाद। One two three four five six seven और एट। चेन वन करेंगे, नीचे से एक स्टिच स्किप करेंगे, अगले एट चेन में हमने एक एक डीसी करना है। Three four five six seven eight. Chain one करेंगे, एक स्टिच को स्किप करेंगे और अगले आठ स्टिचेस में एक एक डीसी करेंगे। ये वाला राउंड कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये वाला राउंड मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अपने लास्ट लास्ट में मेरे पास एट डीसी आए हैं। इनको हम ज्वाइन करेंगे। यहाँ पे जो स्टार्टिंग में हमने फोर चेन बनाई थी तो थर्ड चेन में हम इसको ज्वाइन करेंगे इस तरह से। ठीक है, अब हम इस डिज़ाइन का बॉर्डर का राउंड टू कर रहे हैं। आप इसको राउंड टू ही कंसीडर कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे हमने जहाँ पे पहले चेन बनाई थी यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे और करेंगे four chain, one two three four. ये वाला डीसी स्किप करेंगे, अगले वाले में हम करेंगे डबल crochet, वन Two, three, four, five, six. हमने किए सिक्स डीसी चेन वन करेंगे और ये वाला डीसी स्किप करेंगे। अब हम डबल crochet करेंगे यहाँ पे, ठीक है। चेन वन करेंगे, अगला डीसी स्किप करेंगे, फिर हम छः डीसी करेंगे total one, two, three, four, five, six, ठीक है। फिर हम चेन वन करेंगे और एक डीसी ये वाला स्किप करेंगे। जहाँ पे अब पिछले राउंड में हमने चेन बनाई थी वहाँ पे हम डीसी करेंगे, फिर चेन वन करेंगे और अगले स्टिच को स्किप करेंगे। फिर नेक्स्ट सिक्स स्टिचेस में हमने एक एक डीसी करना है, ठीक है। इस तरह से आप अपना ये राउंड कंप्लीट करेंगे। अब जब आप लास्ट अपने सिक्स डीसी कंप्लीट करोगे तो आपके पास ये चेन वाला स्पेस आएगा। आपने चेन वन करनी है और यहाँ पे थर्ड चेन में आपने इसको ज्वाइन करना है स्लिप स्टिच के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे हम करेंगे स्लिप स्टिच, करेंगे चार चेन, वन टू थ्री फोर, ये वाला स्टिच स्किप करेंगे, नेक्स्ट स्टिच में डीसी करेंगे, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब हमने फोर डीसी किए, चेन वन की और यहाँ पे किया एक double crochet, chain one, skip one stitch, one double crochet, chain one, skip one stitch, one double crochet, ठीक है। अगले तीन स्टिचेस में एक एक डीसी करेंगे, one two, total four DC होंगे यहाँ पे, ठीक है। चेन वन करेंगे, नीचे वाला स्टिच स्किप करेंगे, यहाँ चेन वाले स्पेस में डीसी करेंगे, चेन वन, ये वाला स्टिच स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाले में एक डीसी करेंगे, चेन वन, ये वाला स्टिच स्किप करेंगे, अगले चार स्टिचेस में एक एक डीसी करना है, three, four. इस तरह से आपने ये वाला राउंड कंप्लीट करना है। लास्ट में मैंने अपने चार डीसी किए हैं, फिर एक चेन की है। यहाँ पे ये वाला स्टिच स्किप करना है और नेक्स्ट चेन वाले स्पेस में डीसी किया, चेन वन की और यहाँ पे थर्ड चेन में हमने इसको ज्वाइन करना है इस तरह से। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे स्लिप स्टिच करना है। अब हम अपना फोर्थ राउंड स्टार्ट करेंगे। One two three, one two three four chain, ठीक है। इसको स्किप करना है। नेक्स्ट चेन में मैंने डीसी किया। अब हम सिर्फ दो डीसी करेंगे, वन और ये टू। चेन वन करेंगे, ये स्किप करेंगे, नेक्स्ट में double crochet, chain one, double crochet, chain one, double crochet, chain one, skip one, double crochet और डबल crochet, ठीक है। पहले पहले हमारे पास एक होल आया, फिर दो, फिर तीन और ये अब चार, ठीक है। अब हमने दो डीसी किए, चेन वन की, एक को स्किप किया, नेक्स्ट वाले में एक double crochet, chain one, skip one, next chain space में हमने एक डबल crochet किया, चेन वन, स्किप वन और चेन स्पेस में डबल crochet किया, चेन वन, नीचे डीसी स्किप करना है, अगले दो स्टिचेस में हमें एक एक डीसी करना है। ये राउंड फोर है। राउंड इस तरह से फोर्थ मैंने कंप्लीट किया है बॉर्डर वाला और लास्ट में मैंने डीसी किया। अब चेन वन की, यहाँ पे थर्ड चेन में हमने एक स्लिप स्टिच करना है, ठीक है। ये आपका कंप्लीट हो गया। अब आपने यहाँ पे जो स्पेस है वहाँ पे स्लिप स्टिच करना है और तीन चेन करनी है। अब हमें वन टू थ्री, ये एज ए डीसी काउंट होगी। अब जो हमारा नेक्स्ट डीसी है उसमें हमें एक डबल crochet किया, फिर नेक्स्ट वाले में डबल crochet किया, फिर नेक्स्ट वाले में डबल crochet किया। टोटल हमारे पास चार डीसी आएंगे। अब हम चेन वन करेंगे और यहाँ पे जो स्पेस है उसमें हम करेंगे DC, chain one, double crochet, chain one, double crochet.
इस तरह से हमने अपना डीसी किया। अब हमारे पास जो अगले दो डीसी हैं उसमें एक एक डबल crochet करना है। वन टू फिर जो हमारे पास नेक्स्ट चेन स्पेस है उसमें भी हमें एक डबल crochet करना है। तो टोटल हमारे पास चार डीसी आएंगे। चेन वन करेंगे, फिर नेक्स्ट चेन स्पेस में double crochet, chain one, double crochet, chain one, double crochet, फिर अगले स्टिच में एक और डीसी, फिर नेक्स्ट डीसी में ऊपर एक और डीसी, अब चेन स्पेस में एक डीसी। इस राउंड को मैंने यहाँ पे लास्ट डीसी बनाया है। फिफ्थ राउंड है ये, ठीक है, इस बॉर्डर का। तो यहाँ पे थर्ड चेन में हम इसको ज्वाइन करेंगे, लेकिन चेन वन करके फिर ज्वाइन करना है, ताकि इसमें हमारे इस राउंड में हमारे पास तीन स्क्वायर्स आएंगे। Chain three, round six, next double crochet, इन, इन तीन चेन को हम डीसी ही काउंट करेंगे। थ्री, फोर, और यहाँ पे जो चेन स्पेस है वहाँ पे हमें डबल crochet करना है। टोटल हमारे पास होंगे five DC. Five DC किए, चेन वन, यहाँ पे double crochet, chain one, double crochet, one, two, three, four, five. ठीक है, अब हमारे पास होंगे सिक्स डीसी। ठीक है, यहाँ पे हमने चेन वन करके डीसी किया, one two three four five, यहाँ पे करेंगे double crochet, chain one, double crochet, chain one, double crochet. इस वाले राउंड में हमारे पास दो स्क्वायर होंगे। उसके बाद हम टोटल छः डीसी करेंगे।
इस तरह से फाइव सिक्स। यहाँ पे फाइव डी सी हैं क्योंकि यहाँ पे जो हम लास्ट हमारे पास स्क्वायर है इसमें डी सी होगा, तो आपने सिक्स डी सी किए, फिर chain one D C, chain one D C, फिर चेन वन और सिक्स डी सी। इस तरह से आप अपना ये सिक्स राउंड कंप्लीट करेंगे। राउंड सिक्स को हम यहाँ कंप्लीट करेंगे इस तरह से। Chain three, double crochet, four, five, six. Starting में हमारे पास, अ, सिक्स डबल crochet होंगे, फिर चेन वन करना है, फिर एक स्टिच स्किप करना है और फिर डीसी करना है इस तरह से। अब इसमें हमारे पास एक स्क्वायर आएगा। अब हम जो डीसी करेंगे वो हमारे पास टोटल एट डीसी आएंगे, ठीक है। ये हमने एक किया, one two three four five six seven eight, ठीक है। एट डी सी आए, चेन वन किया, ये स्टिच स्किप किया, नेक्स्ट चेन स्पेस में हमने डीसी किया। अब मज़ीद हम सेवन डीसी करेंगे, एक हमने ये किया है, टोटल एट होंगे, ठीक है। One two three four five six seven eight, chain one, skip करेंगे ये वाला स्टिच, नेक्स्ट स्टिच में एक डीसी, ठीक है। ये इस तरह से आएगा। इस तरह से आप अपना लास्ट, अ, सेवेंथ राउंड जो है वो कंप्लीट करेंगे। ज्वाइन करेंगे स्लिप स्टिच के साथ और चेन थ्री, इसको हम एज ए डीसी काउंट करेंगे। अब हमें सिर्फ सिंपल, अ, डबल crochet बनाने हैं ऑल अराउंड में, ठीक है। चेन स्पेस में भी हम एक डबल crochet बनाएंगे।
इस तरह से आपने अपना ये राउंड कंप्लीट करना है। यहाँ पे हमें अपना डीसी वाला राउंड कंप्लीट कर लिया है, चेन थ्री करेंगे और फिर हम एक और राउंड करेंगे डबल crochet का। इस तरह से। ये मेरा सेकंड लास्ट राउंड है। मैं इसको कंप्लीट करूँगी डीसी वाले राउंड को, उसके बाद एक लास्ट राउंड में मैं एससी वाला राउंड बनाऊँगी, फिर आपकी ये कैप जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। मैं ये दोनों राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने अपने दोनों राउंड्स कंप्लीट कर दिए, एससी वाला भी राउंड कंप्लीट हो गया मेरा। अब हम इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच किया मैंने। अब इस थ्रेड को आप कट कर सकते हैं और हाइड कर दें। आप चाहें तो नीडल की हेल्प से इसको स्यू करें या हुक की हेल्प से इसको हाइड करें। मैं इसको नीडल से सिक्योर करूँगी अंदर इस तरह से, और ये हमारी प्रेयर कैप रेडी हो गई।